शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN news को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। न्यू कैलाश नगर में गैया भैंसों के तबेले से सैकड़ों नागरिक परेशान है। स्वच्छता के नाम पर तबेले में जमा गोबर तबेला मालिक सीधे गटर लाइन में डाल रहा है, जिससे परिसर के कुएं में गंदा पानी, मैला पानी आ रहा है, जिससे न्यू कैलाश नगर के नागरिकों में तीव्र असंतोष फैला हुआ है। तो वही तबेले के मालिक ने इसे सिरे से इनकार कर दिया। आइए पेश है हमारे संवाददाता संजय मीरे की रिपोर्ट।
दक्षिण nagpur के अंतर्गत आने वाले न्यू कैलाश नगर दादाजी धुनी वाले मठ के पीछे के परिसर में रहने वाले सैकड़ों नागरिकों को उसी बस्ती में गाय भैंसों का एक तबेला है। इस तबेले में दर्जनों से ज्यादा गाय और भैंसें हैं। प्रतिदिन इसी मार्ग से गाय और भैंसें आती जाती रहती है, जिससे परिसर की सड़कें गोबर से अस्वच्छता के चपेट में हैं। इतना ही नहीं तो यादव नामक तबेले वाले गैया भैंसों का गोबर स्वच्छता के नाम पर गडर में डाल रहे हैं, जिससे गडर चौक हो रहे हैं। इतना ही नहीं तो गडर में गोबर का फैला होने से परिसर के कुएं को गंदा मैला पानी आ रहा है। इतना ही नहीं तो तबेले में अस्वच्छता और फैले गोबर से बदबू निरंतर आती जाती रहती है। बारिश के दिनों में मलेरिया, डायरिया के मच्छर पनप रहे हैं। लोगों का स्वास्थ्य इस अनाधिकृत तबेले से प्रभावित हो रहा है। इस बारे में मनपा के स्वास्थ्य विभाग ध्यान दे, ऐसी मांग न्यू कैलाश नगर के नागरिकों ने की है।
या भागाला काय आहे की शेण जिकडे तिकडे रोडवर पडलेलं राहते. शेण आता ते समोरच शेण आहे, शेण पडलं. हा मोठा ग्राम सफाई काही बरोबर होत नाही. गटर लाईन जी आहे ती चोकअप होत राहते कधी कधी. त्याचप्रमाणे गटर लाईन चोकअप होत राहते. त्याचप्रमाणे मागच्या वर्षी विहिरीचं पाणी खराब झालेलं होतं, ते कॉर्पोरेशनच्या माध्यमातून दुरुस्त करण्यात आलं, म्हणजे पिण्याजोगतं, कारण विहिरीचा उपयोग जास्त होतो इथं.
क्या तकलीफ है यहाँ?
यहाँ पर एक्चुअली रोड पे पूरा जो गाय भैंसे जब आती है तो गोबर वगैरह पूरा उसकी गंदगी रहती है। पीछे की जो गटर लाइन है वो पूरा हमेशा चोकअप रहता है। वो चोकअप रहने की वजह से क्या है कि वहाँ का जो गटर का पानी है बाहर तो आगे जाता नहीं है, वो ज़मीन में जाने के बाद वो कुएँ को या हमारे बोर को वो लगता है और गंदा पानी हो जाता है। फिर उसको साफ़ सफाई करना पड़ता है। फिर वही है, आए दिन वही तकलीफ़ है यहाँ पर।
नहीं, मुख्य पर यहाँ की जो नाला जो होता है उसकी साफ सफाई मनपा की तरफ से नहीं की,
नहीं, एक्चुअली यहाँ पर वो प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पर गाय का जो गोठा है, यहाँ गाय का तबेला है, उस एक तबेले के वजह से पूरी बस्ती को तकलीफ हो रही है। अब तकलीफ है वही है कि वहाँ का जो गोबर होता है वो साफ़ सफाई करते होंगे या पानी का फोर्स वगैरह मारते हैं तो वो जो गोबर वगैरह शायद वो गटर में चला जाता है।
किस प्रकार की तकलीफ है?
अब गटर में वो खाली गोबर तो जाता नहीं है, वो जो गाय चारा खाती है वो भी चारा वो गटर में चला जाता है और वो गटर को चोक होने के बाद में पूरा यहाँ का जो बैक साइड का जो लाइन है, हमारा गटर लाइन है, वो पूरा पैक हो जाता है और पैक होने के बाद में वो पानी आगे नहीं जाता, वो हमारे कुओं को या जो भी बोर है उसको लग जाता है और गंदा पानी हो जाता है। अब यहाँ पे क्या है, छोटे छोटे बच्चे हैं, उनको डर लगा रहता है कि पीलिया की बीमारी या कोई डायरिया वाले पानी की वजह से जो बीमारियाँ फैलती है वो बीमारियाँ ना हो, यही कहना चाहते हैं हम।
तो इस प्रकार की परेशानी यहाँ पे है, ऐसा इन लोगों का मानना है। एक बुजुर्ग व्यक्ति, आप क्या कहना चाहोगे?
अभी मैं कहना चाहता हूँ कि यहाँ पे जो भैंस है, भैंस के वजह से क्या है, वो पानी डाल के गैस में गोबर का सब पाइप से पानी मार के सब गडर में डालते हैं। गडर चोखा होने से हमारा कुएं का पानी खराब होता है। खराब होने के बाद में हमारे कब कारपोरेशन में जाओ तो 4 दिन लगेगा, महीने भर लगेगा बोलता है। हमारे का प्राइवेट में 700-800 रुपये दे के हमारे को कुआं साफ कराना पड़ता है। ये मजबूरी हमारा है, आज से नहीं 11 से चालू है ऐसा।
तो लोगों की किस तरह की मजबूरी है ये लोगों ने बताया। कुछ एक नौजवान साथी भी हमारे साथ में है, क्या कहना चाहोगे?
पिछले 5 साल से इनको बता बता के परेशान हो गए हम लोग। पूरे नागरिक जाते हैं, अभी तक के इन्होंने 10 बार कंप्लीट किए होंगे, बाजू वालों ने 10 बार कंप्लीट किए, लेकिन उसके ऊपर अधिकारी लोग आते हैं और छानबीन करते हैं थोड़ा सा, और क्या लेन देन होता है उनका मालूम नहीं, और निकल जाते हैं। उसके ऊपर कुछ भी नहीं होता। गोबर के वजह से मच्छर तो इतने हो गए कि आए दिन यहाँ पे छोटे छोटे बच्चे बीमार रहते हैं। वो बीमारी के कारण परेशानी इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि अभी रह ही नहीं सकता इंसान। और ऐसी गोबर उठाने के लिए बोले उनको तो गोबर उठाते तक नहीं, पड़ा है पड़ा है, और लावारिस सामान छोड़ देते गैया हुआ को, वो वहाँ पे बैठी है, इधर बैठी है, उधर बैठी है, पूरा लावारिस काम है। परेशान है इनके वजह से, पूरा परेशान हो गया है पूरे न्यू कैलाश नगर वासी, त्रस्त है इनसे एकदम।
अब आप क्या चाहते हो?
इनका इनलीगल तरीके से इनका गोठा चालू है, जिसमें जानवर कितने रहना चाहिए, इन्होंने 20-20, 30-30, 40-40 जानवर भर के रखे अभी तक यहाँ पे इन्होंने। उसके ऊपर कुछ भी गवर्नमेंट आती है देख के चली जाती है, एक्शन कुछ भी नहीं है। अभी तक के बहुत सारी कंप्लीट हो गई है, कुछ भी नहीं कर पाते।
इतने सारे कागजात आपने जो जमा किए हैं, क्या उसको न्याय मिला है? क्या कहना चाहोगे?
नहीं सर, बिल्कुल नहीं। मैंने तो कम से कम 2016 से मैंने क्या न्याय के फिराक में हूँ, लेकिन यहाँ पर न्याय कुछ मिला नहीं। चाहे नहीं क्या गवर्नमेंट किसकी भी रहे, कोई भी नगर सेवक रहे, यहाँ पर नहीं क्या कोई कोऑपरेट नहीं कर रहा है। जबकि नहीं क्या जो यादव जो है, जिनके यहाँ पर जो गोठा है, ठीक है, वो इतने एरोगेंट है कि वो किसी की नहीं सुनते। उनका कहना यह है कि नहीं क्या मेरा कोई बाल बाका नहीं कर सकता, ना पुलिस वाले, ना मनपा, ना कुछ। यहाँ पर जो किसी को जो करना है, जो उखाड़ना है, इस जो अश्लील जो शब्द है जो नहीं क्या इन लोग यूज़ करते हैं वो। तो मेरा मानना यह है कि हमारा घर जो है इनके बिल्कुल बगल में है, हमारे को बहुत नहीं क्या ज़्यादा नहीं क्या तकलीफ़ है।
जबकि नहीं क्या जो गोबर है, जो उसका जो साठा वगैरह जो भी इन लोग करते हैं घर के अंदर में, जो खुला जो प्लॉट में है, तो उसका नहीं क्या इतना एक एक ट्रक भर के वो निकलता है। तो उनका कहना यह है कि ये तो हमारा रोजी रोटी है, लेकिन रोजी रोटी इसका मतलब ये थोड़ी कि साफ़ सफाई नहीं करेंगे। बिल्कुल बहुत ही गंदगी रखते हैं इन लोग। बस सर।
अब आप क्या चाहते हो मनपा प्रशासन से?
अभी देखिए, अभी तुकाराम मुंडे साहब आए हैं तो हमारा यही दरख्वास्त है सभी नागरिक की कि यहाँ से यहाँ जल्द से जल्द ये जो गोठा है वो यहाँ से चले जाए करके। तो हमारा सभी नागरिक से यही नहीं कि अपील मैं करना चाहूँगा कि ये जो गोठा है वो यहाँ से यहाँ जल्द से जल्द कहाँ दूसरे तरफ नहीं क्या स्थायी होकर हमारे को अच्छा जीवन व्यतीत करने का भी हमारे को भी अवसर मिले। बस सर।
न्यू कैलाश नगर स्थित इस तबेले से तमाम परिसर के नागरिकों को जो परेशानी हो रही है उसके बारे में मनपा के अतिरिक्त आयुक्त राम जोशी इन्होंने जानकारी दी और उनके ऊपर में कार्रवाई करने के निर्देश दिए। nagpur शहर स्वच्छ और सुंदर शहर के नाम से जाना जाता है, लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं जो शहर को अस्वच्छता का आलम कर रहे हैं। ऐसे में लोगों को अस्वच्छता से जूझना पड़ रहा है, संघर्ष करना पड़ रहा है। जी हाँ, हम बात करने जा रहे हैं न्यू कैलाश नगर की, जहाँ के नागरिकों ने हमें यह बात बताई कि वहाँ पे एक ऐसा तबेला है जहाँ पे ढेर सारा गोबर उस गटर में डाला जाता है, जिससे गटर पूरी तरह से चौक हुए हैं और इतने नहीं तो वो जो गंदा मैला पानी है कुएं को लगने से लोगों को पीने के लिए गंदा मैला पानी पीना पड़ रहा है। तो करे तो करे क्या, ऐसी हालत वहाँ पे बनी हुई है। इसी बात को लेकर आज हम फिर से एक बार मनपा के अतिरिक्त आयुक्त राम जोशी जी से मिलना आए हैं। जोशी साहब का क्या कहना है ये जानना चाहेंगे। और जोशी साहब, ये बताएं कि जिस तरह से लोगों ने जो कंप्लेंट किया है, उनका ये मानना है कि वहाँ एक तबेला है और वहाँ पे जो गोबर होता है वो वहाँ पे साफ सफाई पूरी तरह से नहीं की जाती है, सड़कें भी पूरी तरह से गंदी होती रहती है। क्या कहना चाहोगे आप? क्या कोई उपविधि या कोई मनपा की तरफ से इंस्ट्रक्शंस है क्या?
हाँ, ज़रूर है। हम बिल्कुल ये जो आपकी तकरार न्यू
कैलाश नगर।
कैलाश नगर से आई है, वहाँ हम लोग ज़रूर ध्यान देंगे। और इस बदबू के कारण या इस गोबर और इसके कारण जो कुएं का पानी भी खराब हो रहा है, ये भी आपकी कंप्लेंट अभी सुनाई जा रही है, इसके और भी हम ध्यान देंगे और जल्दी से जल्दी इस कंप्लेंट को मतलब रिजल्टेंट कर देंगे। इसके साथ ही मेरी और एक आपसे विनती है कि हमारे यहाँ एक nagpur सिटी लाइव ऐसी एक ऐप बनाया गया है जो कि आप प्ले स्टोर पे जाके, एंड्रॉयड फ़ोन अगर है तो प्ले स्टोर पे जाके डाउनलोड करें। अगर ये कंप्लेंट, ये सारी तरह की कंप्लेंट अगर इस ऐप पे अगर डाली जाए तो हमें वो दिखती है, उसको फॉलोअप हम लोग कर सकते हैं और उस कंप्लेंट को पूरा उसका सॉल्यूशन निकालने तक हम लोग उसका फॉलोअप करते हैं।
तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि आप लोग मतलब आपको घर में बैठे बैठे ही ये कंप्लेंट देने की ज़रूरत है, आपको कहीं बाहर आने की ज़रूरत नहीं है, ना रिटर्न एप्लीकेशन देने की ज़रूरत है। अगर ये प्रॉपरली आप उसी पे ये कंप्लेंट देते हैं तो हम लोग उसका कॉग्निजेंस लेके, उसको फॉलोअप लेके, पर्टिकुलर वो डिपार्टमेंट के पीछे लगा के वो काम, वो तकरार जो है, वो जो आप कंप्लेंट है उसको पूरी करने की कोशिश करेंगे। धन्यवाद।
न्यू कैलाश नगर का ये मामला हमने अतिरिक्त आयुक्त इनको ध्यान में ला के दिया। आखिरकार कहना यही चाहते हम कि अब जो गेंद है ये मनपा के पाले में है। अब देखना ये होगा कि इस विषय को लेकर मनपा उस गेंद को सिक्स छक्का मारती है या फिर क्लीन बोल्ड होती है, ये देखने वाली बात होगी। लेकिन राम जोशी जी ने जिस प्रकार से लोगों को आश्वस्त किया, उससे तो एक बात साफ नज़र आ रही है कि हो न हो मनपा की तरफ से कार्रवाई जरूर की जाएगी, ऐसा आश्वासन उन्होंने दिया है। nagpur के अतिरिक्त आयुक्त राम जोशी जी के कक्ष से कैमरा पर्सन सुभाष बुटले के साथ संजय मीरे, INBCN news, Nagpur.